मेरा नाम विपुल ठाकर है और मैं आरो ही एंबेड़िज सिस्टम में एक डिरेक्टर है एट आरो ही वी प्रोवाइड इनवेटिव एंड एक्स्क्लूजिव सॉल्यूशन्स वीच हल पीपल एंड बिजनेसे रेज दबार हम हमारे कस्टमर को हम हर हमेज उसका लेवल कैसे अ भैरंडा मेंटल मेंसेज़ बेजा करते थे जिसे नह dys Dosra now ये जो भी है मित्क वृफ को ने आम थेंड चैसेंगे तो आज का टौपिक है आज का टौपिक है आवर हीटिग स्पंप यह मोटन में कहло जाने के 80% problem रहते हैं because of our heating तो उसके क्या reasons होते हैं देखिए बहुत सारे reasons है मैं एक के बाद एक बोलता जाता हूं अगर ambient temperature ज्यादा है तो motor जल सकता है अगर our loading हो रहा है तो motor या pump जल सकता है अगर supply voltage ज्यादा है या supply voltage कम है तो motor जल सकता है अगर supply voltage में सार्ज या स्पाइक आता है तो motor जल सकता है अगर installation pump या motor का improper तरीके से किया हुआ है तो motor जल सकता है अगर submersible motors में external cooling जो medium है उसका floor rate कम है या floor rate ज्यादा है तो motor जल सकता है अगर motor के बाहर जिसे minerals deposit हो जाए अगर वह हो जाता है तो motor जल सकता है अगर voltage और current का imbalance है तो motor जल सकता है अगर auto mode में चल रही है और on off frequency ज्यादा तो motor जल सकता है अगर VFD थ्रू motor चल रहा है और उसमें अगर ramp up time कम है तो motor जल सकता है अगर three face motor में reverse facing हो गया तो motor जल सकता है अगर three face motor में single facing हो गया तो भी motor सल सकता है इस तरह से बहुत सारे reasons है आज मैंने आपको reasons बता है next video में मैं इसमें थोड़ा detail आपको study करके बताने वाला हूं तो मैं यह चाहता हूं यह request करता हूं कि यह video आप अपने जो भी है motor और field motor pump industries के फिल्ड में आपके जानने आपके जानने वाले है जो इसमें जैसे रिटेलर से डिस्टिब्यूटर से रिपेरिंग सेंटर से employees है या अगर यूजर से उन सब को यह जुरूर बेजिए इसमें काफी basic fundamentals हम देने वाले हैं यह मेरा चैनल आप जुरूर like किजिए subscribe किजिए और bell icon को जुरूर click किजिए ताकि आपको next video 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 easily आपके पास भूच जाए thank you very much you you you